वो आपसे ये भी पूछ रही हैं कि खाली ये कमल ही खाली हाँ, कमल का फूल वाला राज्य ही क्यों नजर आता है नेहा को?
बिल्कुल। देखिए सब बिल्कुल
और बिहार में इलेक्शन तो 2025 में है ना, अभी एमपी का इलेक्शन तो दो महीने के बाद है।
देखिए एमपी लोग कहते रहते हैं कि ये तो बरसाती मेंढक है, जहाँ पे चुनाव होता है वहाँ काबा काबा करने चली जाती है। देखिए क्या है ना, चुनाव का टाइम एक बहुत ही संवेदनशील टाइम होता है जब सरकारों की पूंछ दबी रहती है, उसके बाद वो आपका लोड नहीं लेते हैं।
हाँ। हम्म।
मुझे भी पता है व्यवस्था में बेहद मामूली लड़की हूँ और मेरी बात का कितना लोड लिया जाएगा ये भी मुझे पता है।
हम्म।
चुनाव के टाइम पे, चुनाव का टाइम एक ऐसा टाइम होता है जब हमें, मतलब हमने दामाद नहीं चुना है भैया कि बस चुन लिए, बस आपका पाहुन जी का आरती ही उतारना है, सरकार चुने है ना, तो तो सवाल पूछते रहना होगा।
हम्म। हम्म।
और मैं मेरे गीत सवाल पूछते रहते हैं।
हम्म।
और और क्या आप कुछ बोल रही थी?
नहीं, सवाल वो कह, कह रही है खाली कमलई वाला, अब बिहार वाला तो बहुत टाइम है और बिहार का जो माहौल है न जाने 25 तक किसका टाइम आ जाए।
ऐसा नहीं है। बंगाल के लिए मैंने गाया, बंगाल के लिए चित्रा जी मैंने गाया, किसी ने सुना ही नहीं है, पता नहीं उस पर प्रतिक्रिया क्यों नहीं दिया अनामिका जी ने, मुझे नहीं पता।
हाँ।
मैंने गाया था कि ओ दीदी बंगाल के होई गईलू तू काल, बोलो सारा रा रा, अरे तोहरे शासन में कैसन भ्रष्टाचार, तोहरे शासन में कैसन भ्रष्टाचार, अरे फ्लाईओवर गिरेला बीच बाजार, बोल हाय रे हाय रे ए हाँ। तो मैंने तो बंगाल के लिए भी गाया हुआ है, अलग बात है कि इसमें प्रतिक्रिया नहीं आया। और दूसरी चीज, मैं जनता की तरफ से सरकारों से सवाल करती हूँ, अनामिका जी सरकार की तरफ से मुझे जवाब देती हैं। <laughs> ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है।
हम्म।
खैर वो सब छोड़िए, मैं इस मुद्दे पे बहस नहीं करना चाहती हूँ।
नहीं, मुद्दे पर बहस हो रही है, आप लोग अपने आप को अलग कर ही नहीं सकते हैं, इसी मुद्दे पर ही बहस हो रही है, इसीलिए आप लोग यहाँ पर भी बैठी हुई हैं कि काबा काबा और बाबा बा
नहीं तो फिर मैं दोबारा बोल दूंगी। नहीं मैं फिर मैं फिर मैं दोबारा बोल दूंगी।
अच्छा चित्रा जी, मुझे ये बता दीजिएगा, मैं आपके आपसे अपनी टर्न का इंतजार करूं या मुझे यदि जवाब देना जरूरी लगे तो मैं जवाब भी दे दूं।
मामा बा हर जगह क्यों छाया हुआ है। नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप बीच बीच में आप लोग आपस में भी तालमेल के साथ बातचीत बना सकती हैं, बिना काबा किए और बिना बताए हुए।
आ,
बताइए।
नहीं देखिए, मैं पहली बात तो ये है कि मैं हाँ हाँ वो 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 क्या है कि चित्रा जी, मैं बंगाल पे काबा का इंतजार करती रही, वहां कहीं काबा नहीं था, हईरा हईरा हईरा, तो मैं अब भाई काबा होगा, प्रश्न होगा तो उसका उत्तर भी होगा और प्रश्न जनता की तरफ से पूछा जाएगा।
हाँ, वो कह रही है बंगाल पर भी किया आपको नजर नहीं आया, बिहार वाला भी दिखता नहीं है अनामिका झा नंबर को। हम्म हम्म।
तो नेहा जी, आपको ये गलतफहमी है कि उत्तर आपको दिया जा रहा है, प्रश्न जनता की तरफ से पूछा जाएगा तो उत्तर भी जनता की ही तरफ से दिया जाएगा और जनता ही ये देखेगी कि किसे फायर करना है और किसे बनाए रखना है। दूसरी बात यह है कि कोई यदि योग्य है तो उसकी योग्यता को समर्थन देना, मुझे लगता है कहाँ तक ये अन्याय है या कहाँ तक न्याय संगत नहीं है। तीसरी और एक बहुत जरूरी बात, जब ये कहा जा रहा है, पिछले दिनों बहुत सारी बातें आई हैं कि आप सरकार की तरफ से बोलते हो, सरकार की तरफ से बोलते हो, मैं बिल्कुल अभी अभी आई है और आप ही के इसी चैनल पे एक तमगा भी लगा दिया गया था सरकार की तरफ से बोलने के लिए।
आज भी आई हैं अभी तुरंत थोड़ी देर पहले। हाँ।
तो मैं आप लोगों को एक बात बहुत अच्छे से स्पष्ट कर देती हूँ, बात सरकार की तरफ से बोलने की नहीं है, बात किसी एक विचार के समर्थन की है। वो विचारधारा, वो विचार या वो व्यक्ति विशेष या वो संस्था विशेष या वो पार्टी विशेष जब सत्ता में नहीं थी तब भी उस विचार से सहमति थी, उस विचार का समर्थन था, आज भी है जब वो सत्ता में है और आगे जब वो नहीं होगी, यदि वो विचार वही है जो अनामिका अंबर के हैं तो उस विचार से तब भी सहमति रहेगी।
एक चीज और मेरे मन में आ रही है, आप दोनों लोगों को देखकर आप आपस में फोन पर बातचीत तो नहीं हो जाती दोनों की कि हम ये वाला सवाल उठाएँगे तुम ये वाला जवाब तैयार रखना, ताकि खूब वायरल हो हर जगह, आपके लोग विपक्षी गाना बजाएँ हर जगह, इनके लोग सत्ता पक्ष वाले गाना बजाएँ हर जगह, ऐसी कोई बातचीत तो नहीं होती आप लोगों की?
धन्यवाद।
नहीं,
जनता के मन में ये सवाल है कि नहीं? बिल्कुल है, लोग कह रहे हैं सही पकड़े हैं।
अच्छा नहीं, सही <laughs> नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। और
और वो उनका सवाल भी बंगाल में हैया हैया हो रहा है और बाकी जगह काबा पूछा जा रहा है।
अच्छा, एक और बात है, अभी अभी मध्य प्रदेश में काबा हुआ, साथ में राजस्थान में भी चुनाव है, छत्तीसगढ़ में भी चुनाव है, एक गीत के बाद इतना ज्यादा, और एक ही साथ है, मैं ये नहीं कह रही अलग अलग है, उधर की उधर की केवल कमल पे ही क्यों बात कही जाती है, या या उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश ही
हाँ, जल्दी से। हाँ, एक ही साथ हैं, बिल्कुल। हाँ, और राजस्थान में तो महिलाओं से जुड़ा हुआ,
ठीक है,
क्यों?
राजस्थान मध्य प्रदेश दोनों पर महिलाओं से जुड़ा हुआ मुद्दा बेहद संवेदनशील है और एनसीआरबी के रिकॉर्ड भी सबसे ज्यादा इन्हीं दोनों राज्यों को हिट करते हैं।
आ, और छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ में इलेक्शन भी है, वहां पर वहां पर कोई बात नहीं होती है।
बिल्कुल सही बात है। बहुत बढ़िया सवाल किया है अनामिका जी ने।
हम्म,
अनामिका जी ने बहुत बढ़िया सवाल किया। दरअसल हो क्या गया है ना कि एमपी ने, एमपी में मामा ने मुझे बाँध के रख दिया है। सबसे पहले तो सीधी के हबीबगंज में एफआईआर दर्ज कराया, फिर इंदौर में, मैं बताती हूँ, फिर छतरपुर में, और इसके बाद फिर अभी नया सिंगरौली में।
क्यों दर्ज करा दिया? हाँ
अब बताइए, मुझे तो एकदम से घेर दिया है आपने, मुझे बाहर,
तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि ये जनता का प्रश्न नहीं है, ये आप पे एफआईआर हुआ है इसलिए प्रश्न है, इसका मतलब यही है।
मुझे नो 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 नो, मेरी बात सुनिए। अरे मेरी बात सुन लीजिए, क्यों इतना बोल रही हैं, मेरे को मेरी बात कंप्लीट हो जाने दीजिए, मेरी बात कंप्लीट हो जाने दीजिए महाराज।
मैं यहाँ नेहा जी एक मिनट, एक बात,
आप बोल रही थी, मैंने कुछ बोला अनामिका जी?
हाँ आप, मैंने बोला तब भी बोला, और जब, और वैसे भी हम यहाँ बोलने के लिए ही हैं,
देखिए देखिए देखिए, मैं देखिए मेरा बहस आपसे नहीं है, देखिए मेरा बहस आपसे नहीं है, मैं मैं जनता के गीत गाती हूँ अनामिका जी,
ठीक है, ठीक है, आराम से, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो
तो फिर
कहाँ मैं कुछ बोल रही हूँ,
एफआईआर हुई है, एफआईआर हुई
एफआईआर की बात मत कीजिए, आप
मेरी बात सुनिए।
है, इसलिए मामा से पूछना है काबा।
जनता की बात कीजिए।
नहीं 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 नहीं, सुनिए मेरी बात।
हाँ
तो आपने कहा राजस्थान और छत्तीसगढ़ नहीं जा रहे, भैया एमपी से मौका मिले, एमपी में छोड़े मामा तब तो हम जाएँ कहीं।
हम्म, अरे बैठी हैं आप यहाँ नोएडा में, कहाँ आपको लेकर जा रहे हैं मध्य प्रदेश?
चार चार जगह एफआईआर कराया, हर महीने में, हर महीने में, हर महीने में चार बार मुझे एमपी जाना पड़ रहा है।
हाँ क्यों?
भाई एफआईआर दर्ज हुआ है।
किस बात पर?
हाँ एफआईआर इस बात पे दर्ज हुआ है कि मैंने एक कार्टून शेयर किया जिसमें एक जो आदमी है जो भाजपा का प्रतिनिधि था और वो वो सबको पता है।
हम्म हम्म उसके ड्रेस को लेकर आपने
हाँ उसके ड्रेस को लेकर के ये कहा कि मैंने आरएसएस के गणवेश को डिफेम करने की कोशिश की है, जबकि आरएसएस का गणवेश तो हाफ़ पैंट से फुल पैंट 2016 में ही हो गया था।
हम्म
तो भैया कहाँ से आपका गणवेश डिफेम करने की कोशिश कर रही हूँ?
लेकिन अभी भी रिजेंबल तो होता है ना आपस में।
नो नो मैं आपको बता रही हूँ, मेन मेन नो ये तो चोर की दाढ़ी में तिनका वाली बात हो गई ना कि आप अपनी सहूलियत से ढूंढ रहे हैं।
जब उस कपड़े को देखा जाएगा तो लगेगा कि वो आरएसएस का है। हम्म
दूसरी चीज़ क्या है ना कि एमपी में का बा पार्ट वन कमिंग सून, वो टाइटल में वो दिक्कत कर गई।
हम्म
इनको ये लगा कि यूपी में काबा इस लड़की ने गाया तो जनता ने हाथों हाथ ले लिया।
हम्म। तो फ़ायदा क्या हुआ? फिर बाबा आ गए हाँ।
नहीं नहीं तो मेरा मेरा काम सरकार बनाना और बिगाड़ना नहीं है चित्रा जी।
हाँ। लेकिन आपके जो लाइनें हैं, गाने हैं, उनको विपक्षी दल इस्तेमाल करते हैं, वो अपने चुनाव प्रचार का हथियार बनाते हैं, इससे सत्ता पक्ष को दिक्कत होती है।
मेरा काम हाँ। देखिए, मैं तो कह रही हूँ, आम जनता को, चित्रा जी, आम जनता को, लोक कलाकार को, साहित्यकार को, कवि को, कवयित्री को विपक्ष की भूमिका में रहना चाहिए, ठीक है?
हम्म
और जो विपक्ष की भूमिका में नहीं है, सरकार की तरफ़ से बैटिंग कर रहा है, उसको मैं कहती हूँ सरकारी कवि, ठीक है?
ये आप ही के लिए है अनामिका जी।
देखिए हाँ एक बार एक बार एक
तो ठीक है,
आराम से, आराम से, यही यहीं से जवाब लेते हैं, यहीं से।
बार अब मैं मैं मुझे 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 जवाब अभी देना ही है। मैं एक बात कहती हूँ मुझे मुझे अब मेरा ही टर्न है मुझे ही बोलने दीजिए।
सरकारों के पास सरकार, ओके।
हम्म
और बहुत धन्यवाद आप रुकने के लिए। मैं आपको बता दूँ ये जो एक बात कह देते हैं ना कि आपने पूछ दबी अब पूछ दबाने की कोशिश करने की कोशिश करना बंद कर दीजिए। इसका कारण ये है कि मैंने फिर ये कहा है जब ये विचारधारा सत्ता में नहीं थी मैं तब भी लिख रही थी और अभी भी लिख रही हूँ और आगे भी लिख रही हूँ। आज़ादी के बाद आज़ादी को कायम रखने की जिसने ज़िम्मेदारी ली हो, जिस देश में हम अनुच्छेद 370 पर खुश हो रहे हो, जिस देश में राम मंदिर बन रहा हो और उन सब बातों की प्रशंसा की जा रही हो, उन सब बातों की प्रशंसा की जा रही हो, क्या ये प्रशंसा करना सरकारी है? क्या हम एक गुलदस्ते में सभी तरह के फूल सजाए जाते हैं, उन खूबसूरत फूलों को जब हम लिख करके गा देते हैं, लोक गायकी हो जाती है। यदि हम वहाँ पर भी जाकर के मुरझाई बातें ढूंढें और ज़बरदस्ती ढूंढें और फिर ये कह दें कि सरकार बनाना या गिराना हमारा काम नहीं है, आपने बिल्कुल सही कहा। विपक्षी उसका इस्तेमाल इस तरह से करते हैं, आपको ये समझना पड़ेगा कि यदि कहीं आपने खूबसूरती की कहीं आपने कमी दिखाई है तो खूबसूरती की तारीफ़ करनी होगी, वरना लोक गायिका की जगह आपको लोग शोक गायिका कहना शुरू कर देंगे। इसलिए रुदाली
हम्म
रुदन बंद कीजिए। बहुत धन्यवाद। और यदि ये कहते रहे कि आपकी बातों का फ़र्क नहीं, भाई आपकी बातों का फ़र्क पड़ना चाहिए, क्यों नहीं पड़ना चाहिए? मैं किसी योग्य व्यक्ति के समर्थन में इसलिए खड़ी हूँ ताकि उसकी योग्यता सिद्ध हो और जनता को जो फ़ायदे मिल रहे हैं वो फ़ायदे मिलते रहें।
हम्म।
यदि वो अयोग्य है तो जनता को फायर करना आता है, उसका हमें स्वीकार है।